roorkee के गांव बेल्डा में एक तालाब की पैमाइश को लेकर भाजपा नेता जगजीवन राम द्वारा माननीय उच्च न्यायालय में एक रीट डाली गई थी, जिसमें गांव बेल्डा के तालाब में अवैध रूप से अतिक्रमण कर एक सीसी रोड बनाई गई है और इसी क्रम में चकबंदी विभाग द्वारा भूमाफियाओं से मिलीभगत कर तालाब के क्षेत्रफल को खुद बुरूद किया गया है। रीट पर सुनवाई करते हुए उच्च न्यायालय नैनीताल में डीएम हरिद्वार तो आदेश दिए तालाब की पैमाइश कर अतिक्रमण को हटाया जाए। हरिद्वार डीएम आदेश कुमार, चकबंदी विभाग व roorkee तहसील प्रशासन की टीमें मौके पर पहुंची, तालाब की पैमाइश की गई, अतिक्रमण पाया गया। एसडीएम के नेतृत्व में टीम द्वारा तालाब पर अतिक्रमण को तोड़ने की सिर्फ फॉर्मेलिटी की गई। नहीं बात करें तो तालाब की तीन बीघा भूमि जो कि अभी भी अतिक्रमण की भेंट चढ़ी हुई है, जिसके ऊपर खेती की जा रही है। बात करें तहसील प्रशासन कहीं ना कहीं भूमाफियाओं के दबाव में बात की जाए प्रशासन अपना काम तालाब पर से अतिक्रमण हटाने का तो कर रहा है, लेकिन ऐसा क्या मामला है जो कि गांव बेल्डा में 2016 से तालाब के ऊपर अतिक्रमण हो रखा है जो आज तक नहीं हटाया गया। अब ये देखने वाली बात होगी कि आखिर प्रशासन कब नींद से जागता है और बेल्डा गांव के तालाब में जो अतिक्रमण है उसको हटाता है। बात करते हैं अभी हाल ही में भगवानपुर तहसील के गांव हकीमपुर की तुरा में प्रशासन द्वारा हाईकोर्ट के आदेश के नियमानुसार तालाब के ऊपर बने करीब तीन दर्जन मकानों को ध्वस्त कर दिया गया। वहीं बात करें तो उच्च न्यायालय हरिद्वार जिला के जिलाधिकारी को सख्त आदेश दिए गए हैं कि हरिद्वार जिले में जितने भी तालाब हैं जिनके ऊपर अतिक्रमण हो रखा है सभी को अतिक्रमण मुक्त कर रिपोर्ट हाईकोर्ट को दी जाए। देखते हैं कि गांव बेल्डा के तालाब से कब तक अतिक्रमण हट पाता है, ये देखने वाली बात होगी। भारतीय किसान यूनियन के प्रदेश उपाध्यक्ष का कहना है कि कहीं ना कहीं शासन व प्रशासन की मिलीभगत से तालाब से अतिक्रमण नहीं हट पा रहा है। बहुत जल्द डीएम से मिलकर बेल्डा गांव के तालाब के बारे में अवगत कराएंगे। लाइव uttarakhand के लिए roorkee से संदीप चौधरी की रिपोर्ट।
ये भी हटाना चाहिए जब हाई कोर्ट का आदेश है। ये सड़क सुड़क सारी सुई नहीं है तालाब में।
जो जोहड़ पर अतिक्रमण कर रखा जो इस पर एसडीएम द्वारा तहसीलदार द्वारा सब आदेश दिए गए अतिक्रमण हटवा दिया जाएगा, पर आज जुगा तू जो जमीन सुरक्षित की गई थी सुपर्दी में दी गई थी कोर्ट द्वारा, उस पर भी आज भूमाफियाओं ने कब्जा करके वह कल बुहा दी। मुझे पता, पता लगा लोगों द्वारा, मैं भी वहाँ मौके पर देखा। तो ये कहाँ का कानून है, कहाँ का वो जो ये किसी कोर्ट की ये बात नहीं मानते, तहसीलदार की ये नहीं मानते, पटवारी की ये नहीं मानते, तो ये तो एक इनका गुंडागर्दी का नंगा नाच चल रहा है।
uttarakhand की हर खबर देखने के लिए सब्सक्राइब करें लाइव uttarakhand और बेल आइकन दबाना ना भूलें।